Aoolo of COGS, तो COGS कितना हो जाएगा? 140, 545, 45, 43,000 होगे हमारा COGS, हमने नहीं आपको सिखाया भी है, या थो, direct material, direct labor, और direct expense, हम add करते हैं तो आता है प्राइम कोस्ट, इसस, है ना, उसके बाद हम लोग add कर देता हैं, आपने कॉपी पर लिखा होगा तो देखिए जो भी होगा हम लोग आड़ कर देंगे अगर कोई ओपनिंग डबलु आईपी होता है तो आड़ कर देते हैं ओपनिंग डबलु आईपी अगर कोई क्लोजिंग डबलु आईपी तो क्लोजिंग डबलु आईपी क्या कर देते हैं माइनस कर देते हैं अगर हम लोगोंने किसी तरह स्क्राप किया है इस क्राप वगरा बेचा है तो माइनस कर देंगे यह क्या आएगा work cost उसके बाद हम लोगों क्या एड करना होता है work cost भी कहते है factory cost भी कहते है फिर क्या एड करना होता है office and administration overhead जो भी होगा जोड देंगे इसके बाद क्या आ जाएगा cop cost of production देखिए short के question number six में हम लोग को यही दिया हुआ है बच्चों cop cost of production और cop के बाद अगर हमारे पास कोई भी opening finished goods है add कर दिये closing finished goods को क्या करेंगे less कर देंगे क्या जाएगा बुलिए क्या जाएगा cogs very good cogs cost of goods sold और last में हमको distribution का expense जोड़ देना है बच्चों selling and distribution बेचने का जो भी खर्च लगेगा selling and distribution overhead add कर देंगे यह आ जाएगा cost of sales profit add कर देंगे profit add कर देंगे यह आ जाएगा sales simple यह तो मैंने आपको पहले भी सिखाया बुला नोट डाउन करने के लिए भी आईए question number seven पर आते हैं ठीक है अब देखिए seven में क्या दिया हुए आपको COP दे दिया है बचो जहां से दिखिएगा question number seven में cost of production आपको दे दिया है opening finished goods दे दिया closing finished goods दे दिया तो opening add कर देंगे closing minus करेंगे तो क्या जाएगा COGS COGS और फिर हम इसमें add कर देंगे selling और distribution expense तो क्या जाएगा हमारा COS आ जाएगा cost of sales आ जाएगा फिर selling price दिया हुए है मत्तर sell price दिया हुए है अगर हम balancing figure निकाल ले तो यह हमारा profit आ जाएगा भारी है क्या seven number question भारी है बहुत असान है बनाया जा इसको चलिए जल्दी से इस question को solve कीजिए फिर बताइए 10 number बनाए है हम help करते हैं देखे जिनको दिक्कत हो रहा होगा उनका हम help करते हैं सुनिये सबसे पहले बच्चों हम लोगो calculate क्या करना है तो भाई statement of cost बनाना है किसका बनाना है तो of cash and company limited सबसे पहले हम लोग हेडिंग दिये क्या हेडिंग देंगे बच्चों statement of cost देखे statement of cost of of cash of cash and company limited ठीक है हम लोगों हम लोगों हम लोगों हेडिंग दे दिये किस मंत का है तो 31st March जिस date का है वो date लिख देते हैं 31st March 2014 चलिए हम लोगों ने date दे दिया यह format हो गया हमारा particular particulars और यह हो गया amount सबस्क्राइल हम लोगों क्या लिखे direct material direct material direct material कितना हो गया भाई 90,000 आच्छा उसके बाद क्या दिया है direct material के बाद हम लोगों को दिया है बच्चों direct labor लेकिन एक चीज़ आप देखिएगा labor की information में यह भी है कि abnormal ideal time भी है अब लेबर बैट कर time भी waste किये है तो भाई abnormal ideal time है तो वह तो minus होगा कितना abnormal ideal time कितना है भाई तो साढ़े 7,000 चलिए साढ़े 7,000 हम लोगों ने minus कर दिया बच्चा कितना बच्चों एक लाक तेरह हजार पांसो ने सोरी साढ़े बारह हजार होगा ना एक लाक बारह हजार पांसो इसके बाद अवाज जारी बच्चों इस सर्थ फिर डारेक्ट लेबर होगे डारेक्ट expenses देखते हैं को डारेक्ट expense है हासर है शे हजार डारेक्ट expense शे हजार हम लोग जब इसको जोडएंगे तो यह आएगा हमारा cost क्या आएगा prime cost तो 90 हजार साठे बारह हजार और 6000 कलेक्शन टोटल करने पर कितना होता है 2,500 जोड़ दिया हम लोगोंने बच्चों तो जैसे फैक्टरी ओवर्हेड जोड़ते हैं तो यह हमारे पास आता है वर्क कोस्ट या तो हम इसको वर्क कोस्ट भी कहते हैं या फैक्टरी कोस्ट भी कहते हैं तो यह हो गया 2,1500 चलिए वर्क कॉस्ट के बाद हम लोगों को जाना है Office और Administration Office and Administration over head में तो देखिए तो बचूं Office और 애डमिस्टेशन over head में कितना दिया हुआ है 15,000 हम लोगों ने जोड दिया ये क्या हो गया हमारा cost of production Sir work cost रोषी 200,000 होगा न सब्सक्राइब कर दिए तो कॉस्ट प्रोडक्शन अपना कितना हो जाएगा टू लाइक फॉर्टे सेक्स थाउसंड है ना चलिए यह हो गया COP अब देखेंगे बच्चों ओपनिंग फिनिश गुड्स है या नहीं है तो सब्सक्राइब कहीं दिख नहीं रहा है निल कर देंगे एड़ ओपनिंग फिनिश गुड्स ओपनिंग फिनिश गुड्स लेस कर देंगे बच्चों क्लोजिंग फिनिश गुड्स कुछ है नहीं छोड़ दीजे यानि यही हमारा क्या बन जायेगा यह बन जायेगा हमारा सी यो जी एस सेम वैलू रह जाए पॉस्ट ऑफ गुड़ सोट दो लाख च्यालेस हजार उसके बाद सेलिंग एंड डिस्टिबूशन ओवर हेड चलिए सेलिंग डिस्टिबूशन ओवर हेड कितना पच्छातर सो एड कर दिया यह हो गया हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स दो लाख तिरपन हजार पांसो अच्छा को हम लोग को सेल्स वैलू भी दिया है नहीं सर आप तो कुछ दिया नहीं है यानि यही बच्चों हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स कहिए या इसी को हम लोग टोटल कॉस्ट कहें बात एक ही है अब बताएए इतना छोटा सा क्वेस्टन था ना आप लोग के साइट से कोई रिस्पॉंस आ रहा था ना हा बोल रहे थे कुछ न ना बोल रहे थे ऐसे थोड़ी पढ़ा हुआ था सर बन गया था गुट चलिए तो यह 10 नंबर कंप्लीट हो गया चलिए जिनका नहीं बना है प्लीज बना यह जल्दी से अगले क्वेश्टन में चलते हैं कोई बच्चा है जो बना रहा है चलिए यह अगले क्वेश्टन पर चलते हैं बच्चो देखिए अब क्वेश्टन नंबर आपको देते हैं यह तो छोटा छोटा क्वेश्टनस है यह question बच्चों यह थोड़ा सा बड़ा है 16 नंबर ठेक है 16 नंबर थोड़ा सा बड़ा है इसमें देखिए क्या-क्या दे दिया है आपको कह रहा है कि total production 10,000 kg हम लोगों ने किया है cost of raw material दिया हुआ है carriage inwards का detail है मतलब raw material मंगवाया है उसको मंगवाने में जो भाड़ा लगा direct wages indirect से देखिए direct wages कहां जाएगा prime cost यह भी आपको पता है indirect wages कहां जाएगा factory overhead में salary of work director यह भी factory overhead में office expense यह बच्चों office और administration overhead में salary of managing director office और administration overhead director fee office और administration overhead selling expense बच्चों selling and distribution overhead payment of income tax बच्चों यह नहीं जाएगा क्योंकि financial transaction समझ रहे हैं financial transaction क्यों जाएगा cost में dividend paid यह भी financial transaction है यह भी नहीं जाएगा तो financial transaction सब नहीं जाएगे तो हम लोगों को financial transaction को include नहीं करना है चलिए बनाए तो इसको चलिए complete कीजिए धड़ा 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 लेकि हम बताते हैं थोड़ा समझ यह वैसको लेकि हम इसको minimize कर दे रहे हैं चलिए पर्टिकुलर्स यह हो गया बच्चों हम लोगों का total cost यह total amount और यह per unit cost हो गया ठीक है हम लोगों हो टोटल कितना किया है 10,000 kg आउटपूट कितना है अपना आउटपूट है 10,000 kg चलिए आईए सबसे पहले आते हैं हम लोग raw material क्या दिया हुआ है आउटपूट कितना लगा 40 रुपीज अब देखिए मंगवाने में transportation भी लगा है carriage inward carriage inward चलिए कितना भाई तो 4000 एक यूनिट का कितना लगा 40 पैसे काईदे से तुमको बच्चु इसको material में add कर देना चाहिए था लेकिन चुक्कि दिमाग से निकल गया इसलिए हम अलग से दिखा दिये direct wages कितना है तो टू लैक रुपीज एक यूनिट का कितना 20 रुपीज टोटल कर दिये तो यह हो गया अपना प्राइम कॉस्ट ठीक है add कर देते हैं छे लाग चार हजार छे लाग चार हुज जाएगा बच्चु आप लोग भी मिलाते लिएगा 60 रुपीज 40 पैसे हो गया अब आते हैं हम लोग factory overhead में factory overhead तो factory overhead में देखे क्या चीज़ा है दो चीज़े हैं एक indirect wages है indirect wages कितना लगा है तो indirect wages लगा हम लोगों का 20,000 एक यूनिट बनाने में कितना लगा होगा टू रुपीज डारेक्टर को हम लोग कितना सालरी दिये है डारेक्टर को बच्चों सालरी पे किया गया वन लाक रुपीज ठीक है पर यूनिट कितना लग गया 10 पैसे है चली टोटल करेंगे तो यह हो जाएगा work cost यह हो गया छे लाग पच्चेस हजार चली यह हो गया अपना बासाट हज़ार स्वरी बासाट रुपया पचास पैसा फिर हम लोग बात करते हैं और उफिस और administration expense की और ऑफिस एं एडिमिनिस्टरेश्इन ओफर हैड चैली तो कितना लगा और अच्छा सोरी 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 अच्छा डेरिक्टर दो तरह कि थे एक वर्क डारेक्टर है ठीक है चलो तो यहाँ डिएख पैसा यहां डाल देंगे Office expense किटना लगा office expense office expense लगा बच्चों 40,000 एक यूनिट का कितना हो गया 4 रुपिस फिर हम लोगों ने MD को कितना salary दिया MD को हम लोगों ने salary दिया 4,000 यानि 40 परसद हो गया उसके बाद director fee भी था ना शायद हाँ कितना दिया हम लोगों ने 3000 ये हो गया 0.30 चलिए प्रोटल करेंगे तो यह हो जाएगा अपना सी ओपी कोस्ट अफ प्रोडक्शन शे लाग बेहत्तर हजार यह हो जाएगा 67 रुपीज शायद 20 पैसे चेक कर लेना तो बच्छो 20 पैसे होगा चलिए COP आ गया अब हमको क्या एड करना है इसमें और क्या बच रहा है फिनांशल ट्रांजेक्शन तो लीजिएगा मत इंकम टैक्स पर पेमेंट भी नहीं जाएगा और आपका डिविडेंट भी नहीं जाएगा यह तो ध्यान रखना है यह दोनों फिनांशल ट्रांजेक्शन चलिए सेलिंग इंडिस्टिबूशन ओवरहेड पे आते हैं सेलिंग इंडिस्टिबूशन ओवरहेड कितना है बच्चो 40,000 एक यूनिट का कितना लग गया 4 रुपीज ना चलिए टोटल कर देंगे तो यह हो जाएगा हमारा COGS इसके बाद कुछ है नहीं तो आप इसी को टोटल कॉस्ट भी मान लोना कुछ तो है ही नहीं आगे निल निल शो करोगे तो 7 लाग 12,000 यह हो जाएगा अपर यूनिट कितना हो जाएगा 71 रुपीज 20 पैसे सिंपल बच्चों बन गया थोड़ा सा ध्यान देना है लेजिए बनाइए तो फटा फट एक बार आप लो 16 नंबर क्वेश्चन को मैंतों है 오 कि question में साफ साफ कह दिया था कि जब बोल दिया है कि कोषड बना यह तब तो फेर बनाना पड़ेगा बस बोल था कि पर उनिट बताइए तब तो ठीक था हमें statement of cost बना लेते और अराम से शो कर देते लेकिन वह स्पेसिफिकली बोल दिया था समझे कंप्लीट होगे आप लों का कर दें तो आये देखिए क्वेश्चन नंबर 15 बनाना है कि रोव मेटरियल कंज्यूम्ड कितना है भाई रोव मेटरियल कंज्यूम्ड अपने पास तो थाटी थाउजिंड डारेक्ट लेबर सिक्स्टी थाउजन प्राइम कॉस्ट तो आ जाएगा बच्चो कह रहा है कि वर्क ओवर हेड जो है वो 40 परसेंट अफ वर्क कॉस्ट है देखिए खेल गया आपके साथ 40 परसेंट है एक बात बताईए बच्चो ज़रा सब दिमाग लगा के सोचिएगा प्राइम कॉस्ट में जब फाक्टरी ओवर हेड एड होता है तो यह बनता है वर्क कॉस्ट देखिए चीजों को समझिएगा कह रहा है कि work overhead 40% है work cost का मतलब कि अगर यह 100% है तो यह कितना है 40% इसका 40% तो इसका मतलब prime cost कितना percent है 60% समझ रहे हैं इसका मतलब prime cost कितना है 60% तो आपको 60% का क्या 60% का क्या निकालना होगा 40% मतलब अगर आपको factory overhead निकालना है तो simple आप प्राइम कोस्ट का निकाल लीजिए ना 40% आपको फैक्टरी ओवर हेड निकालना है तो वो 40% है अब प्राइम कोस्ट अपने आप में कितना है 60% है तो 60% का 40% निकाल लीजिए आ जाएगा समझे एब ट्राइ कीजिए 15 नमबर 15 ट्राइ कीजिए नहीं बनेगा तो हम बताएंगे